गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूं संजय सिंघानिया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल singhaniasbc। दोस्तों, आज मैं class10th का हिंदी का अध्याय 6 बहादुर से संबंधित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आया हूं। तो चलते हैं आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को subscribe कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करने की कोशिश करें। तो चलते हैं आज के पहला क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन ये रहा कि मौत का नगर किस लेखक की कहानी संग्रह है? मौत का नगर किस लेखक की कहानी संग्रह है? ऑप्शन ए है अनामिका, ऑप्शन बी है महादेवी वर्मा, ऑप्शन सी है डॉक्टर रामविलास शर्मा और ऑप्शन डी है अमरकांत। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाता है। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अमरकांत। मौत का नगर किस लेखक की कहानी संग्रह है? तो यह अमरकांत का। चलते हैं next question, question number two. Question number दो आपका ये रहा कि अमरकांत को किस कहानी लेखन के लिए पुरस्कृत किया गया है? अमरकांत को किस कहानी लेखन के लिए पुरस्कृत किया गया? ऑप्शन ए है मौत का नगर, ऑप्शन बी है ग्राम सेविका, ऑप्शन सी है डिप्टी कलेक्टरी और ऑप्शन डी है जिंदगी और जोंग। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी डिप्टी कलेक्टरी के लिए इन्हें पुरस्कृत किया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर तीन कि बीज की दीवार किसकी रचना है? बीज की दीवार किसकी रचना है? Option A Ramchandra Shukla, option B Amarkant ji और ऑप्शन सी रामबाबू सक्सेना और ऑप्शन डी है गुणाकर मुले। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अमरकांत जी का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार आपका ये रहा कि नौ दो ग्यारह होने मुहावरे का अर्थ है। नौ दो ग्यारह होने मुहावरे का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है रुक जाना, ऑप्शन बी है भाग जाना, ऑप्शन सी है मार देना, ऑप्शन डी है मर जाना। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी भाग जाना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा कि बहादुर तुमको अपनी माँ की याद आती है ऐसा कौन पूछता है? बहादुर को पूछते हैं कि क्या तुम्हें अपनी माँ की याद आती है ऐसा उन्हें कौन पूछता है? पहला है निर्मला, बी है किशोर, सी है लेखक और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जान लीजिए क्या होता है। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए निर्मला, जो पूछती है कि बहादुर तुमको अपनी माँ की याद आती है। चलते हैं next question, question number six. Question number six आपका ये रहा कि किसने बहादुर को डंडे से पिटाई कर दी? बहादुर को किसने जो है डंडे से पिटाई कर दी? ऑप्शन ए है कहानीकार, बी है किशोर, सी है फौजी और डी है पहरेदार। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी किशोर ने बहादुर की डंडे से पिटाई कर दी थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number seven. Question number सात ये है कि नाश्ता पानी के बाद बातों की क्या छनने लगी थी? ऑप्शन ए है पूरी, बी है पुआ, सी है जलेबी और डी है इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी जलेबी। बातों की क्या छनने लगी थी? जलेबी। चलते हैं next question, question number eight.
क्वेश्चन नंबर एट आपका ये रहा कि बहादुर शीर्षक कहानी के कहानीकार कौन है? बहादुर शीर्षक जो है उसके कहानी के कहानीकार कौन है? ऑप्शन ए है अमरकांत, बी राजेंद्र यादव, सी कमलेश्वर और डी है ज्ञान रंजन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए अमरकांत। चलते हैं next question, question number nine. Question number nine यह है कि निर्मला कौन थी? क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है? निर्मला कौन थी? कहानीकार की नौकरानी, ऑप्शन बी है कहानीकार की बहन, ऑप्शन सी है कहानीकार की पत्नी और ऑप्शन डी है कहानीकार की मौसी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको कहानीकार की पत्नी, यानी option C is right answer हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस आपका यह है कि बहादुर कहाँ से भाग कर आया था? बहादुर जो था कहाँ से भाग कर आया था? ऑप्शन ए है पूना से, ऑप्शन बी इंदौर से, ऑप्शन सी पटना से, ऑप्शन डी है नेपाल से। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नेपाल से भाग कर आया था बहादुर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन ग्यारह आपका यह है कि कहानीकार के लड़के का क्या नाम था? कहानीकार जो थे का, उनके लड़के का क्या नाम था? ऑप्शन है किसले, ऑप्शन बी है कासू, ऑप्शन सी है कि, केसु और ऑप्शन डी है किशोर। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी किशोर नाम था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह आपका यह है कि बहादुर कौन था? क्वेश्चन बारह है कि बहादुर कौन था? ऑप्शन ए है कहानीकार का चपरासी, ऑप्शन बी है पहरेदार, ऑप्शन सी है नौकर, ऑप्शन डी है फौजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी नौकर जो थे। बहादुर कौन था? तो नौकर था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह आपका यह है कि महा अमरकांत जी ने स्वाधीनता संग्राम में कब भाग लिया था? अमरकांत जी ने स्वाधीनता संग्राम में कब भाग लिया? तो ऑप्शन ए है उन्नीस सौ तैंतालीस, ऑप्शन बी है इकतालीस उन्नीस सौ और ऑप्शन सी है उन्नीस सौ बयालीस, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ उनचालीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में स्वाधीनता संग्राम में भाग लिए थे अमरकांत जी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह छूट गया है, इसमें से पंद्रह डायरेक्ट देख लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया था? बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया था? ऑप्शन ए है गरीबी के कारण, ऑप्शन बी है माँ की मार के कारण, ऑप्शन सी है सर घूमने के लिए, ऑप्शन डी है भ्रमवश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, माँ की मार के कारण बहादुर जो था घर से भाग गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह आपका है कि रिश्तेदार की पत्नी के कितने रुपये खो गए थे? रिश्तेदार की पत्नी को जो है रुपया खो गया था, वो कितने रुपये खो गया था? ऑप्शन ए है ग्यारह रुपये, ऑप्शन बी है पचास रुपये, ऑप्शन सी है बीस रुपये और ऑप्शन डी है सौ रुपये। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए ग्यारह रुपये जो उस रिश्तेदार की पत्नी को खो गए थे। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन यानी सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह जान लीजिए क्या होता है कि रुपये खोने का प्रपंच किसने रचा था? रुपये खोने का प्रपंच जो है किसने रचना रचा था?
ऑप्शन ए है कहानीकार के मित्र, ऑप्शन बी है कहानीकार के भाई, और ऑप्शन सी है कहानीकार के रिश्तेदार ने, और ऑप्शन डी है कहानीकार के साले ने। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कहानीकार के रिश्तेदार ने रुपये खोने का प्रपंच रचा था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह आपका ये रहा कि जहां प्रतिष्ठा नहीं वहां क्या करना चाहिए, क्या रहना, यह बात इसके मन में उत्पन्न हुई। जहां प्रतिष्ठा नहीं वहां क्या रहना, यह बात किसके मन में उत्पन्न हुई थी? ऑप्शन ए है किशोर, बी है निर्मला, सी है बहादुर और डी है लेखक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी बहादुर। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस से आपका यह रहा कि बहादुर लेखक के घर से अचानक क्यों चल गया? क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि बहादुर लेखक के घर से अचानक क्यों चल गया? ऑप्शन ए है दूसरी नौकरानी मिल जाने के कारण, ऑप्शन बी है माँ की याद के आने के कारण, ऑप्शन सी है स्वयं के प्रति लेखक तथा उसके घर वालों के व्यवहार में आए परिवर्तन के कारण, और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्वयं के प्रति लेखक तथा उसके घर वालों के व्यवहार में आए परिवर्तन के कारण। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस आपका ये रहा कि बहादुर कहानी के लेखक अमरकांत का जन्म कब हुआ था? बहादुर कहानी के लेखक जो अमरकांत जी है उनका जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बीस, बी में है पच्चीस और सी में है उन्नीस सौ तीस और डी में है उन्नीस सौ पैंतीस। इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ पैंतीस, पच्चीस ईस्वी में अमरकांत जी का जन्म हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। क्वेश्चन नंबर इक्कीस ये रहा कि अमरकांत का जन्म कहाँ हुआ था? अमरकांत का जन्म कहाँ हुआ था? Option number A Ballia Uttar Pradesh, option number B Chhapra Bihar, option C Allahabad Uttar Pradesh और ऑप्शन डी है खगड़िया बिहार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको option number A Ballia Uttar Pradesh. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस आपका ये रहा कि किन्हें इन्हें किस पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया? अमरकांत जी थे जो थे बहादुर पाठ के लेखक जो हैं उन्हें किस पुरस्कार से पुरस्कृत पुरस्कृत किया गया है? पहला है पद्म भूषण, बी है साहित्य अकादमी पुरस्कार, सी है भारत रत्न और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया था अमरकांत जी को। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन नंबर तेईस आपका है कि जिंदगी और जोंक किसकी कहानी है? जिंदगी और जोंक किसकी कहानी है? ऑप्शन ए है प्रेमचंद, ऑप्शन बी है सुदर्शन, ऑप्शन सी है महीप सिंह और ऑप्शन डी है अमरकांत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको option number D, Amarkant ji जो लिखे थे जिंदगी और जोंक की कहा, कहानी लिखे थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका ये रहा कि बहादुर का पूरा नाम क्या था? बहादुर का पूरा नाम क्या था? Option A Khush Bahadur, option B Dil Bahadur, option C Kul Bahadur, option D है गुल बहादुर। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दिल बहादुर नाम था बहादुर का पूरा नाम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपका यह है कि निर्मला आंखों पर क्या रखकर रोने लगी? निर्मला आंखों पर क्या रखकर रोने लगी? ऑप्शन ए है रुमाल, ऑप्शन बी है हाथ, ऑप्शन सी है आंचल, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आंचल रखकर रोने लगी थी निर्मला। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यह है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कह रहा है लेखक के घर में किसकी नितांत आवश्यकता थी? लेखक के घर में जो है किसकी नितांत आवश्यकता थी? ऑप्शन ए नौकर की, ऑप्शन बी चापलूस की, ऑप्शन सी चपरासी की, ऑप्शन डी है पहरेदार की। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नौकर की जरूरत थी। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है माँ के डर से लड़का रात भर कहाँ छिपा रहा? माँ के डर से जो है लड़का रात भर कहाँ छिपा रहा? ऑप्शन ए है पहाड़ों पर, ऑप्शन बी है जंगलों में, ऑप्शन सी है पड़ोसी के घर में और ऑप्शन डी है विद्यालय में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, जंगलों में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपका यह है कि लड़के ने हंडिया से कितने रुपये निकाले थे? लड़के ने हंडिया से कितने रुपये निकाले थे? ऑप्शन ए है पाँच रुपये, ऑप्शन बी है दो रुपये और ऑप्शन तीन तीन है तीन रुपये और ऑप्शन डी है छह रुपये। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो रुपये जो है लड़के ने हंडिया से निकाले थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस आपका यह रहा कि इस मोहल्ले में बहुत डैश लोग रहते हैं, यानी कि इस मोहल्ले में बहुत कौन लोग रहते हैं? पहला ऑप्शन ए है तुच्छ, दूसरा है धनी और तीसरा ऑप्शन है गरीब और चौथा ऑप्शन है विश्वासी। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तुच्छ लोग रहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर तीस आपका ये रहा कि बहादुर लेखक की पत्नी निर्मला को किस रूप में देखता था? बहादुर लेखक की पत्नी निर्मला को किस रूप में देखता था? ऑप्शन ए है देवी के रूप में, ऑप्शन बी है बहन के रूप में, ऑप्शन सी है भाभी के रूप में और ऑप्शन डी है माँ के रूप में। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, माँ के रूप में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि बहादुर पर कितने रुपए के चोरी का इल्जाम लगा था? बहादुर पर कितने रुपए चोरी का इल्जाम लगा था? ऑप्शन ए है दस रुपये, ऑप्शन बी है ग्यारह रुपये और ऑप्शन सी है बारह रुपये और ऑप्शन डी है तेरह रुपये। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्यारह रुपये का चोरी का इल्जाम लगाया गया था बहादुर पर। तो यह आपका आज का जो लास्ट क्वेश्चन था। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। धन्यवाद।